फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel market Gyan में। आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं yes bank के बारे में। yes bank के लिए बहुत सारी मेजर और इम्पॉर्टेंट अपडेट्स निकल के आ रही हैं जो कि मैं आपको इस वीडियो के थ्रू बताने वाला हूं। और यहां से जो हमारा मेजर डिस्कशन रहने वाला है वो रहेगा कि आखिर जब तीन मार्च को इसका लॉक इन फ्री हो जाएगा, यानी कि लॉकअप हो जाएगा, तो फिर क्या इसमें एक बहुत बड़ा फॉल जो है वो देखने को मिलेगा, बहुत बड़ी गिरावट जो है वो देखने को मिलेगी, या फिर यहाँ पे कुछ उल्टा सिनेरियो देखने को मिलेगा। तो वीडियो आप पूरी देखिए, आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाएगी। चैनल फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अब सबसे पहले ओवरऑल मार्केट के बारे में हम यहाँ पे नज़र डालें तो आज अगर आप देखते हो तो मार्केट आज एट पार जैसा सिनेरियो दिखाते हुए नज़र आ रहा है। यानी कि सेंसेक्स में अगर आप देखोगे तो जब आधे घंटा बाकी था मार्केट क्लोजिंग में, तब तक 18 पॉइंट्स का नेगेटिव मूवमेंट, निफ्टी 50 में करीबन 10 पॉइंट, निफ्टी बैंक भी अगर आप देखोगे एट पार है और निफ्टी मिड कैप भी सेम सिनेरियो दिखाते हुए नज़र आ रहा है। यानी कि ओवरऑल अगर आप यहाँ पे देखते हो तो मार्केट में आज के दिन भी जो गिरावट जैसा ही माहौल या फिर एट पार जैसा माहौल ही देखने को मिल रहा है। और ये जो सिनेरियो है वो काफ़ी टाइम से आपको देखने को मिल रहा है कॉन्टीन्यूअसली, और मार्केट रिकवर नहीं कर पा रहा है। कुछ रीजंस है वो मैं लास्ट की वीडियो में, दिन की लास्ट वीडियो जो होती है उसमें बताता हूँ। तो वही कुछ अगर हम यहाँ पे देखें आज के दिन के टॉप गेनर के बारे में, तो टाटा टेली सर्विस, जिसको आप टी टी एम एल के नाम से भी जानते हो, नौ परसेंट से भी ज़्यादा का मूवमेंट दिखा रहा है अपसाइड में और आज भयंकर मूवमेंट देखने को मिल रहा है। वहीं इंडस टावर में अगर आप देखोगे तो चार परसेंट, जोमेटो में चार परसेंट, डिलीवरी में भी साढ़े तीन परसेंट तक का मूवमेंट है। वहीं टॉप लूज़र की लिस्ट में अगर आप देखते हो तो चारों के चारों स्टॉक जो है वो आपको यहाँ पे तीन स्टॉक नज़र आते हैं अदानी ग्रुप के और एक नज़र आता है वोडाफोन आइडिया। तो बेसिकली जो मैंने कल लास्ट की वीडियो बताई थी उसमें मैंने आपको बताया था कि अदानी में आज के दिन भी गिरावट होगी ही होगी और वही सेम सिनेरियो हुआ था। और यहाँ पे जो इंडिया है वो ब्रिटेन से काफ़ी हद तक पीछे छूट चुका है और यही स्ट्रेटजी थी जो कि निकल के आई थी। अब yes bank में अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो सोलह रुपये पैंतालीस पैसे पर ट्रेड कर रहा है। मार्केट क्लोज होने में दस मिनट बाकी है, तब अगर आप देखोगे करीबन एक परसेंट तक का मूवमेंट है। सोलह रुपये पैंतालीस पैसे पर ये ट्रेड कर रहा है। आज के दिन अगर आप लो देखोगे तो इसका बना था सोलह रुपये पंद्रह पैसे का और हाई गया था सोलह रुपये पचपन पैसे का। यानी कि एक मूवमेंट तो बना था, लेकिन वही सेम सिनेरियो है जो कल से मैं आपको बता रहा हूँ कि सेलिंग प्राइस जो है वो कॉन्टीन्यूसली बना हुआ है, जिसकी वजह से जो मूवमेंट है वो उतना बड़ा मूवमेंट नहीं आ पा रहा है। फिर यहाँ पे अगर हम देखते हैं जो पिछले छः महीने में हमें रिटर्न्स नज़र आ रहे थे काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन, वो अब यहाँ पे नेगेटिव रिटर्न्स नज़र आ रहे हैं करीबन डेढ़ परसेंट के आसपास के।
शायद अगर आप देखोगे तो यही दस मिनट बाद भी क्लोजिंग आपको यही देखने को मिलेगी। मैं डायरेक्टली आपको लेकर चलता हूँ एनएससी पर। एनएससी पर आपको चीज़ें थोड़ी सी और ज़्यादा क्लियर हो जाती हैं। जैसे कि अगर आज देखोगे तो वॉल्यूम उतना ज़्यादा नहीं है जितना अमूमन yes bank में आता है। आप यहाँ पे देख पा रहे होगे एक करोड़ उनतीस लाख के आसपास बाइंग क्वांटिटी है, तो वहीं एक करोड़ छप्पन लाख के आसपास की सेलिंग क्वांटिटी है। यानी कि अगर आप यहाँ पर देख पा रहे होगे कि सेलिंग प्रेशर जो है वो फिर से कॉन्टीन्यूसली yes bank में बनते हुए नजर आ रहा है और यहाँ पर थोड़ी सी दिक्कत जो है वो अब शेयर के मूवमेंट में क्रिएट भी कर रहा है। वहीं डिलीवरी परसेंटेज के बारे में बात करें, दो बजे तक का डेटा अभी तक अपडेट हुआ है, जिसमें अगर आप देखोगे तो पाँच साढ़े पाँच करोड़ का वॉल्यूम दिखाया गया है, जिसमें से 43 परसेंट का जो अमाउंट है वो डिलीवरी में गया है, जो कि बहुत अच्छी बात निकल के आती है। यानी कि करीबन आधा जो टोटल निकल के आ रहा है, टोटल का आधा बन रहा है और वो आपको यहाँ पे डिलीवरी के रूप में जाते हुए नजर आ रहा है। तो ये एक थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग पॉइंट जो है वो कंसीडर कर देता है yes bank के लिए। अब एक एक करके मैं आपको अपडेट पर लेकर चलता हूँ। वीडियो के एंड में एक बहुत बड़ी अपडेट भी है जो कि निकल के आई है सोशल स्टॉक एक्सचेंज से, तो वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले आप यहाँ पे देख पाओगे कि जो yes bank का लॉक इन है वो ख़त्म होने वाला है तीन मार्च को, ये आप सभी को अब पता चल गया होगा। अब जिसमें बताया गया है कि ऑलरेडी जो yes bank है उसमें बड़ी गिरावट हो चुकी है, करीबन बत्तीस तैंतीस परसेंट की गिरावट है अपने फिफ्टी टू वीक हाई से। तो मार्च तीन जो है वो बहुत क्रूशियल डे बन जाएगा, क्योंकि उस पर आपको जो लॉकअप पीरियड है वो एक्सपायर होते हुए नज़र आने वाला है। और जहाँ से अगर आप देखोगे तो चीज़ें क्या हो रही हैं कि ऑलरेडी जो क्वार्टर थ्री नंबर्स हैं या फिर एटी वन बॉन्ड्स का इशू, उसकी वजह से एक नेगेटिव माहौल बना हुआ है। अब इन सारी चीज़ों के बारे में मैंने ऑलरेडी बताया, मैं डायरेक्टली लेके चलता हूँ कि आखिर क्या-क्या यहाँ से प्रोबेबिलिटी बन सकती है, कैसे कैसे मूवमेंट्स की। सबसे पहले आप देखो कि मोस्टली पीरियड में क्या हुआ था कि जो यूनाइटेड स्टेट्स था उसमें बहुत सारे ऐसे स्टॉक्स हैं जिनमें यही सेम सिनेरियो हुआ था, लेकिन उससे क्या हुआ था कि उस पर्टिकुलर स्टॉक में वॉलेटिलिटी जो है वो इंक्रीज़ हो गई थी। इससे ये भी हुआ था कि बहुत सारे शेयर होल्डर्स ने अपनी जो पोजीशन है उसको एग्जिट किया था, जिसकी वजह से भी सेल ऑफ देखने को मिला था। और यहाँ से yes bank के लिए भी ये सिनेरियो जो है वो बनते हुए नज़र आ सकता है, यानी कि जो थोड़ी बहुत दिक्कतें हैं वॉलेटिलिटी इंक्रीज़ होने की वजह से या सेल ऑफ की वजह से आपको देखने को मिल सकती है। लेकिन इसका मतलब ये ही नहीं है कि लॉकअप पीरियड ख़त्म होते ही जो ड्रास्टिकली या फिर आप क्रैश स्टॉक में देखने को मिलेगा, ऐसा भी बिल्कुल चांसेस नहीं है। यहाँ से आपको कुछ ऑपोजिट चीज़ें भी देखने को मिल सकती हैं, क्योंकि अगर आप देखोगे तो जो एक्सपायरी है वो प्राइस में ऑलरेडी हो चुकी है, जिसका मतलब है कि जो स्टॉक है वो ऑलरेडी काफ़ी हद तक गिर चुका है। और सेकेंडली अगर हम देखें जो कॉन्सेप्ट निकल के आया था buy the rumour sell the news, इसकी वजह से भी आपको जो इन्वेस्टर्स हैं वो यहाँ पे जो बेचेंगे तो लोग वहाँ पे ख़रीदारी भी करेंगे। यानी कि अगर शेयर एक दिन गिर भी जाता है तो लोग फिर उस लोअर लेवल पे बाइंग भी करेंगे, जिससे जो मोमेंटम है वो सही क्रिएट हो जाएगा। तो ऐसी हम यहाँ से बहुत बड़ी वो चांसेस नहीं निकल के आ रही है कि कौन आपको एक क्रैश देखने को मिल जाए। और अगर आप देखते हो तो yes bank के जो फंडामेंटल्स भी हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा सपोर्टिव रहे हैं।
पिछला अगर हम क्वार्टर देखें यानी क्वार्टर थ्री में तो प्रोविजनिंग की वजह से चीज़ें दिक्कत हुई थी, लेकिन इनकम इनकी इंक्रीज़ हुई थी, इंटरेस्ट इनकम वगैरह, बाकी लोन्स एंड एडवांसेस, डिपॉजिट, सारी चीज़ें इंक्रीज़ हुई थी। इसका मतलब ये है कि कॉन्फिडेंस जो है वो बिल्डअप हो रहा है ऑलरेडी। और <clears throat> मैक्रो लेवल के बारे में बात करें तो बैंक को यहाँ पे ऑलरेडी बेनिफिट मिल रहा है क्योंकि इंडिया जो है वो, वो काफ़ी अच्छी खासी रिकवरिंग फेज़ में है इकोनॉमी के बारे में अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो। और डिलॉइट के बारे में माने तो इंडियन इकोनॉमी जो है वो करीबन 2023 में सात परसेंट से ज़्यादा एक्सपेंड हो सकती है। तो ये सारी चीज़ें आपको देख के चलनी पड़ेगी। ऑलरेडी एक बड़ा इन्वेस्टमेंट आ चुका है कार्लिल और एडवेंट की वजह से, जिसकी वजह से इनके जो बैड लोन्स थे वो भी ख़त्म हो गए, यानी कि पंद्रह सोलह परसेंट से सीधे दो तीन परसेंट पे आ गए। नेट तो देखें तो वो तो उससे भी कम नज़र आते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको देख के चलनी पड़ेगी। अगर आपको डायरेक्टली कोई यही बोल रहा है कि लॉक इन के बाद बिल्कुल ज़ीरो हो जाएगा शेयर, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपको सारे सिनेरियोज जो हैं वो अच्छे से समझने पड़ेंगे। अब यहाँ पे हम एक अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं। जैसा कि मैंने अभी बताया था आपको कि जो एनएसई है, एनएसई को एक फाइनल सेबी का जो अप्रूवल है वो मिल गया है। अब यहाँ पे बहुत ही जल्दी आपको सोशल स्टॉक एक्सचेंज जो है वो लॉन्च होते हुए नज़र आने वाला है। अब ये सोशल स्टॉक एक्सचेंज क्या होता है वो अगर आप देखोगे तो यूनियन बजट 2019 में पहली बार लाया गया था। इससे क्या होगा, जो एंटिटीज़ सोशल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व है जैसे कि चैरिटेबल ट्रस्ट या फिर एनपीओ नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, इनको कैपिटल मार्केट में जो एक्सेस है वो मिल जाएगी और वो फंडिंग वहाँ से कर सकते हैं। जो एन पी ओज होते हैं या फिर अगर आप देखो कि प्रॉफिट सोशल एंटरप्राइजेस भी होते हैं, उनको यहाँ पे एक्सचेंज में रजिस्टर करना पड़ेगा। उसके बाद वो डिफरेंट डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स जैसे कि ज़ीरो कूपन, ज़ीरो प्रिंसिपल के थ्रू भी या फिर पब्लिक ऑफरिंग के या फिर प्राइवेट प्लेसमेंट के थ्रू भी एक अच्छा खासा जो फंड रेजिंग है वो कर सकते हैं। तो ये एक इन्फॉर्मेशन थी जो कि आपको पता होनी चाहिए अगर आप स्टॉक मार्केट में इन्वॉल्व हो रहे हो तो। बाकी yes bank से रिलेटेड मैंने सारी चीज़ें आपको बता दी है। अब आप मुझे अपना ओपिनियन शेयर करिए कि आपको क्या लगता है कि तीन मार्च को क्या होगा। वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।